यू पी तक ओमिक्रॉन की अब एंट्री हो चुकी है। जी हां, आपको बता दें कि गाजियाबाद में दो पॉजिटिव मरीज मिले हैं और देश के सबसे बड़े राज्य uttar pradesh में भी ओमिक्रॉन वेरिएंट ने अब दस्तक दे दी है। इसी के साथ गाजियाबाद में इस वेरिएंट से संक्रमित दो मरीजों की पुष्टि हो चुकी है। दोनों ही शख्स बीते दिनों महाराष्ट्र से लौटे थे। किसी को भी कोई लक्षण नहीं है, लेकिन सावधानी के लिए होम आइसोलेशन में रखा गया है। बताया गया है कि दोनों ही संक्रमित मरीजों की उम्र साठ साल से ज्यादा है। एक पुरुष है और एक महिला है। वो दो दिसंबर को कोविड पॉजिटिव आए थे, लेकिन आज रात आपको बता दें कल रात उनके जीनोम सीक्वेंसिंग के बाद ओमिक्रॉन वेरिएंट की पुष्टि भी हो गई है। ऐसे में राज्य सरकार तुरंत अलर्ट मोड पर आ गई है और हर जरूरी कदम उठाया जा रहा है, क्योंकि दोनों में किसी भी मरीज में कोई गंभीर लक्षण नहीं है। ऐसे में होम आइसोलेशन में इलाज चल रहा है और इसी समय आपको बता दें देश के कई राज्यों में ओमिक्रॉन की दस्तक अब पहुंच चुकी है। राजधानी दिल्ली में भी एक दिन में दस केस आने से हड़कंप मच चुका है। महाराष्ट्र में भी ओमिक्रॉन संक्रमित मरीजों की संख्या चालीस पहुंच चुकी है। वहीं राजस्थान, केरल और कर्नाटक में भी मामले बढ़ते जा रहे हैं। पूरे देश में अब संक्रमित मरीजों का आंकड़ा एक सौ तेरह पहुंच चुका है। वहीं सरकार ये कह रही है कि अभी स्थिति नियंत्रण में है और पैनिक करने की जरूरत नहीं है। वहीं केंद्र की तरफ से सिर्फ कोविड प्रोटोकॉल्स का सख्ती से पालन करने की अपील की गई है। मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग पर ज्यादा जोर दिया जा रहा है। वैसे भारत में जरूर ओमिक्रॉन ने अभी ज्यादा रफ्तार नहीं पकड़ी है, लेकिन यू के और अमेरिका में इसका कहर देखने को मिल रहा है। ब्रिटेन में तो स्थिति इतनी खराब है कि अब मामले एक लाख के करीब पहुंच चुके हैं। शुक्रवार को देश में फिर रिकॉर्ड नब्बे हजार से ज्यादा मामले सामने आए थे और इसमें भी ज्यादातर मरीज अब ओमिक्रॉन वेरिएंट वाले सामने आ रहे हैं। अगर अमेरिका की बात करें तो वहां भी अब रोज बारह सौ मौतें देखने को मिल रही है। डब्ल्यू एच ओ भी कह रहा है कि आने वाले समय में ओमिक्रॉन डेल्टा वेरिएंट की जगह ले सकता है और सबसे ज्यादा मामले भी इसी के सामने आ सकते हैं।